हिटलर के गद्दी संभालने के महज दो महीने के भीतर जर्मनी में पहला कंसंट्रेशन कैंप म्यूनिख से सटे दखाऊ में खुला था। आज हम उसी कंसंट्रेशन कैंप में हैं। हम आपको बताते हैं कि कैसे 1933 से 1945 के दरमियान, यानी 12 साल के भीतर, डेढ़ करोड़ से अधिक लोगों को जर्मनी और आसपास के देशों में बने करीब 1000 कंसंट्रेशन कैंप में रखा गया था और किस तरह की यातनाएँ दी गई थी। तो हम शुरुआत करते हैं इस कंसंट्रेशन कैंप के गेट पर। ये देखिए, ये मेन एंट्री गेट है। हिटलर के जो राजनीतिक विरोधी थे, शुरुआत तो उन्हीं बंदियों से हुई और बाद में फिर तमाम लोगों को लाया गया यहाँ पर। एक समय में यहाँ पैंसठ हजार से अधिक लोग रखा जाता था और इन सबको ट्रेन से भरकर या ट्रकों से लाकर इसी गेट से अंदर किया जाता था। उसके बाद जो आप ये बड़ी सी बिल्डिंग देख रहे हैं, दरअसल यही इस कंसंट्रेशन कैंप का मेन एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग आप कहें या फिर सप्लाई और फैसिलिटी बिल्डिंग था। जब किसी नए व्यक्ति को लाया जाता था तो उसकी पहले रजिस्ट्रेशन होती थी, फिर उसके कपड़े उतार करके उसे नंगा घुमाया जाता था ताकि वो बुरी तरह से ह्यूमिलिएट हो सके। फिर उसे तमाम नेशनलिस्टिक विचारधारा का उसे पाठ पढ़ाया जाता था। और फिर सुबह शाम जो सबसे बड़ी बात होती थी वो होती थी हाजिरी लगाने की। ये जो एक बड़ा सा आप कंपाउंड के बाहर ये ओपन एरिया देख रहे हैं, ये सबसे कुख्यात होता था। सुबह शाम जो यहाँ नहीं पहुंचा, चाहे वो कितना बेबस हो, बीमार हो, लाचार हो, जो यहाँ नहीं पहुंचा यानी उसकी खैर नहीं, वो उसके दिन, उसका आखिरी दिन साबित हो सकता था। और फिर यहीं पर चाहे बहुत बार ऐसा होता था कि जो जर्मन अथॉरिटी जिसे एसएस कहते हैं, वो मुर्दों को भी यहाँ लाकर रखते थे ताकि बाकी लोगों के लिए सबक हो, बाकी लोग डरे। और आप देखिए सामने में, इस बिल्डिंग के ठीक सामने में जो ये प्रतीक के तौर पर लटकाने का बनाया गया है, ठीक इसी तरह से लोगों को तमाम तरह की क्रूरता, बर्बरता और अत्याचार की जाता था ताकि उनके लिए भी सबक हो और दूसरे लोगों को सबक हो सके। और ऐसे भी हालात होते थे तब जिसमें लोग जीने से ज़्यादा मरना पसंद करते थे। आप सामने में देखिए, ये पीछे जो टावर गार्ड आप देख रहे हैं, टावर गार्ड के साथ फेंसिंग थी, लोगों को वहाँ जाने की मनाही थी, लेकिन जो वहाँ गया उसे गोली मार दी जाती थी। तो बहुत सारे बंदी जो यहाँ मौजूद थे वो जानबूझकर वहाँ जाते थे ताकि उसे गोली मार दी जाए और वो मर जाए और उसकी यातनापूर्ण जो जीवन है वो खत्म हो जाए। उसके बाद आप ये देखिए, ये सबसे मशहूर जगह है जहाँ पर कि सुबह शाम लाइन में खड़े होकर मार्च पास्ट कराया जाता था। वहीं पर युद्धबंदी या फिर जो लोग यहाँ थे वो एक दूसरे को देख पाते थे, एक दूसरे का हालचाल ले पाते थे। और ठीक इस कंसंट्रेशन कैंप के कोने में है वो मशहूर गैस चैम्बर जो हिटलर के ज़माने में हर कंसंट्रेशन कैंप का हिस्सा होता था। यानी जिन्हें मारना होता था ग्रुप में उस सबको ले जाकर वहाँ कहा जाता था कि इस कमरे में उसको नहलाया जाएगा, और जैसे ही वो उन लोगों को उस कमरे में बिना कपड़े के नंगे अंदर घुसाकर और फिर गैस चला दी जाती थी और कुछ ही मिनट के अंदर दम घुटने से उसकी मौत हो जाती थी। और फिर ठीक उसी कमरे के साथ साथ में लगा हुआ क्रिमेटोरियम है जहाँ पर कि उस, उसकी बॉडी को जला दिया जाता था। इस तरीके से लाखों लोगों को हिटलर ने अपने कंसंट्रेशन कैंप में मारा और पूरी दुनिया को जब ये सच उजागर हुआ तो पूरी दुनिया हिल गई थी। लेकिन इन कंसंट्रेशन कैंप को देखकर पूरी दुनिया ये सबक सीख सकती है कि किसी के तानाशाह बनने की वजह से एक देश को, एक सोसाइटी को क्या कीमत चुकानी पड़ती है। कैमरामैन सुनील सिंह के साथ Manish Jha, TV nine Bharatvarsh, Dachau concentration camp, Munich, Germany.